इकसठ रन, छब्बीस दशमलव छः का उनका एवरेज है और पचास उन्होंने उन्नीस लगाए हैं। तो भैया शायद इतना आसान ना हो ये टारगेट, वो तो अभी देखना बाकी है कि क्या आप जो है इस मैच को आसानी से जीत पाते हैं भाई या नहीं।
तो चेज is on बारह ओवर्स में मेरी प्रिडिक्शन है कि ये आ, मुकाबला जो है वो चेस कर लिया जाएगा। Let's see what is going to happen ready for the first time in this over पहली गेंद ऑफ स्टंप के बाहर। हलचल हुई पहली गेंद पे गार्थ की छोड़ दिया। लेनिंग is लेनिंग ऐसे ही ऑरेंज कैप नहीं है उनके पास छोड़ दिया उसको देखा बॉल हिला।
और आज टाइम भी है छोड़ने का, एक दो बॉल लीव कर सकते हैं, क्योंकि ये नहीं है कि कुछ ज़्यादा रन्स बनाने हैं तो वो वो चौकिया छक्के से आपका जो है वो थोड़ा, अगर थोड़ा सा डेफिसिट भी होता है एक दो बॉलों का, वो आप कवर कर सकते हैं बहुत आराम से।
बिल्कुल क्योंकि बड़ा स्कोर नहीं है तो इतनी टेंशन होनी नहीं चाहिए और छह ओवर में पचास ही टारगेट करके चल रहे होंगे ये खराब बॉल है।
तो नहीं है। यस हम्म।
पहली गेंद डॉट करी इस बार डाउन द लेग साइड ये गेंद कर दिया व्हाइट बॉल का इशारा आ जाएगा। तो जो डॉट बॉल हुई वो बराबर हो गई एक रन आ गया एक गेंद पे। और इतना बड़ा स्कोर नहीं है कि आप एक्स्ट्रास दे के इस चेज को इस तरह लेकर जाएँ।
नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। चले, पहली बॉल जो थी वो अच्छी बॉल थी, दूसरी बॉल वाइड। मैरिजन कैप की अगर बात करें तो चार ओवर में पंद्रह रन देके पाँच विकेटें उन्होंने ली थी। तो आज काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आता। दूसरी बॉल के लिए तैयार, अच्छी बॉल फिर से थोड़ा सा शेप में लिया, लेकिन पॉइंट बाउंड्री के पास जा रही है, लेकिन वहां पे फील्डर उन्होंने लिया हुआ है बाउंड्री पे, तो सिर्फ एक ही रन मिलेगा।
ये चौका है भाई नहीं है।
दो गेंदे दो रन, तो सेफ स्टार्ट, अच्छी स्टार्ट।
एक बात मुझे जो गुजरात जायंट्स की अच्छी लगी है कि वो होमवर्क करके आई हैं।
हम्म
वो ये देख कर आई हैं कि लेनिंग्स कौन से एरिया में खेलना पसंद करती हैं और वहाँ पे आज उन्होंने फील्डर लगाया हुआ है।
मारते हैं।
जो गलती पिछले मुकाबले में मुंबई इंडियंस ने की थी, जो उससे पिछले मुकाबले में हुई थी, वो गलती आज गुजरात जायंट्स नहीं कर रही है। तीसरी गेंद का सामना करेंगी बल्लेबाज शेफाली वर्मा।
ओ भाई साहब ऐसे आपने किया जैसे अंडरटेकर आ गया।
मेरी फेवरेट है भाई, मेरी फेवरेट है ये। जिस तरह खेलती है ना तो चौके से शुरुआत करने वाली है।
सही है,
फुल टॉस बॉल ड्राइव किया है, पिछली फील्डिंग हो जाएगी यार।
गुड फील्डिंग यार,
एफर्ट दिख रहा है, सिंगल भी ले लिया जाएगा, डायरेक्ट हिट भी लगेगी, लेकिन बच जाएंगे यहाँ पे। स्कोर अभी भी तीन है बिना किसी विकेट के नुकसान के। वैसे गुजरात जायंट्स के तो सारे प्लेयर्स के पास ऑरेंज कैप है।
बिल्कुल <laughs> सभी ऑरेंज कैप। लेकिन यह है कि चलिए अच्छा, वैसे अच्छी बात है कि उस ऑरेंज में और जो ऑरेंज कैप देते हैं उनमें कुछ फ़र्क होता है, नहीं तो पता नहीं चलता कि ऑरेंज कैप उनको जो मिली हुई है वो उस पर कुछ फ़र्क है या नहीं है।
एग्जैक्टली यस
चलिए सिंगल ज़रूर ले लिया गया था, तो तीन गेंदों में तीन रन आ चुके हैं। अब मेग लेनिंग फेस करेंगी इस बॉल को किम गार्थ। लाइन और लेंथ तो काफ़ी अच्छी बना के रखी है। अच्छी बॉल यहाँ पे, क्या आउट हो सकती है? आ, जी नहीं, शायद इनसाइड एज लगा है, इनसाइड एज लगा है यहाँ पे, इसलिए चांस नहीं लेना चाहिए।
नहीं यार, ये not out होगा। अगर इनसाइड एज नहीं भी लगता तब भी ये not out होता, क्योंकि शायद बाहर निकल जाती।
लेकिन अच्छी बॉल थी और अच्छी बॉल थी, बट यस
हलचल हो रही है।
यस वेरी गुड
और एक और नया रिकॉर्ड बनता हुआ टी ट्वेंटीज़ में पीएसएल के अंदर <laughs> बीस ओवर में बनाया दो सौ तिरसठ रन और अगर ये आज चेज हो गया तो ये वर्ल्ड का हाईएस्ट रिकॉर्ड होगा, क्योंकि कल तो चलिए दो सौ बयालीस था, आज दो सौ तिरसठ बने।
हम्म।
फिर कल हम उम्मीद करते हैं कि दो सौ अस्सी बनेंगे, फिर तीन सौ बनेंगे।
चलिए सीमेंट वाली पिच पे खेल के ये लोग इतने रन बना रहे हैं। <laughs> ओवर की पांचवी गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, उसको पुश किया ऑन साइड में, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग की तरफ, वहां मिलेंगे एक रन, चार बिना किसी नुकसान के।
ओए।
और शून्य दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद जमाइमा रॉड्रिगस तैयार है हेलमेट पहन के।
By the way बाय द वे आपको बता दूं, अगर आप लेजेंड प्रीमियर लीग फॉलो करते हैं तो आज वर्ल्ड जायंट की टीम ने टॉस जीता था और
वर्ल्ड्स जायंट्स
कि हम उन्होंने कहा कि हम पहले बैटिंग करेंगे। उसमें फिंच ने तिरपन रन बनाए इकतीस बॉल्स पे। क्रिस गेल एक बार फिर चार रन बना के आउट हो गए।
हम्म।
वॉटसन ने पचपन रन बनाए हैं, क्यालिस आठ रन बना के आउट हुए, रॉस टेलर एक रन बना के आउट हुए।
ओए शॉट था भाई।
फिलहाल अच्छा शॉट था ये, लेकिन सीधा फील्डर के पास चला जाएगा और बहुत अच्छा एफर्ट वापसी में फॉलो थ्रू में किया गया।
फील्डिंग अच्छी करी, फील्डिंग अच्छी करी।
आई थिंक घुटने में लगी है उनके जाके बॉल,
नहीं हाथ पे लगी
हाथ पे
हाथ पे लगी है, फिट नजर आ रही है, थम्स अप
हाथ पे।
यॉर्कर बॉल थी जिसको खेला था।
दिखा दिया। और गेस व्हाट, विकेट्स किसने लिए हैं?
किसने? शाहीन अफरीदी।
हरभजन सिंह, इंडिया से मैच है भाई।
अच्छा वो वाली बात कर रहे हैं आप मुझे लगा पीएसएल कंटिन्यू कर रहे हैं।
हरभजन सिंह एक ओवर तीन गेंदे बारह रन और तीन विकेट।
नाइस।
ही इज स्टिल जवान।
हाँ।
रॉस टेलर को आउट किया है, गेल को आउट किया है और केविन ओब्रायन को भी आउट किया है।
केविन ओब्रायन
यार आज तो जीतनी चाहिए इंडिया, कल एशिया से तो हार गए।
तो लगातार मैचेस हो रहे हैं, कल भी मैचेस
बिल्कुल
हाँ हर दिन हर
हुआ, आज भी।
ऐसे ही होता है, कल भी है।
दिन मैच होते हैं। वो लीग जैसे चलती है ना आईपीएल टाइप की जो लीग होती है वैसी लीग फॉर्मेट है उनका।
चलिए अच्छी बात है। फिलहाल यहाँ एक ओवर की समाप्ति के बाद चार है बिना किसी नुकसान के दिल्ली का स्कोर, और 102 ही रन चेस बनाने हैं यहाँ से, तो इजी टास्क होना चाहिए दिल्ली की टीम के लिए। गेंदबाजी करने के लिए आई हैं तनुजा कंवर, सामने होंगी मेग लेनिंग। डायगनल आते हुए बाएं हाथ से round the wicket, leg stump के बाहर की गेंद थी फुल लेंथ की, क्या वाइड दी जाएगी? जी हाँ, अंपायर द्वारा वाइड दे दी गई है गेंद। तो एक अतिरिक्त के रन के साथ पांच बिना किसी नुकसान दिल्ली का स्कोर। इस गेंद को लेकर दोबारा चलेंगी, डायगनल आते हुए बाएं हाथ से round the wicket, leg stump पे बॉल थी, उसको फ्लिक कर दिया, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग की तरफ, वहां फील्डर पीछे भाग रहा है उसको और रोक भी लेगा। एक रन मिला, छह बिना किसी नुकसान के एक दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। करंट रन रेट है पाँच दशमलव एक चार का और चाहिए पाँच दशमलव तीन एक का। तो अभी खेल शुरू ही हुआ है, यहाँ पे बैलेंस चल रहा है दोनों, लेकिन जल्द आप देखेंगे कि दिल्ली की टीम इससे बहुत ही आगे निकलने वाली है।
मैं तो इमेजिन कर रहा था ये पीएसएल के स्कोर्स को देख के कि इमेजिन करिए कि अगर एशिया कप जो पाकिस्तान में होने वाला था इन्हीं विकेट्स पे होता तो पचास ओवर में तो 500 से कम रन बनते ही नहीं।
हम्म। सही में। अच्छा वहाँ पे नहीं हो रहा है।
<laughs>
उन्होंने भी देख लिया होगा ऐसी सपाट पीछे देंगे तो, तो पता चले हर मैच में
ओहो!
कदमों का इस्तेमाल इनसाइड आउट गेंद बाउंड्री के बाहर छह रन के लिए।
200 200 बना। शॉट है भाई।
करारा।
तो लेनिंग्स की चाबी भर दी गई है अब उनके अंदर।
भैया आपने कहा था कि लेनिंग्स नहीं चलेगी,
अरे आउट होने वाली है।
लेकिन मेरे को लगता है कि लेनिंग चलेगी। फिलहाल ये छक्का तो लगाया है शेफाली वर्मा ने,
चौहत्तर मीटर गई। शेफाली वर्मा ने नहीं मारा भाई, लेनिंग्स ने मारा।
नहीं नहीं शेफाली वर्मा ने मारा ब्रो।
शेफाली वर्मा ने मारा, ये तो चलेगी भाई।
शेफाली वर्मा ने मारा भाई साहब। फिर से लेग स्टंप के बाहर गेंद थी, वाइड दी जाएगी।
वाइट वाइट वाइट
जी हाँ, वाइड दे दी गई है। एक और अतिरिक्त का रन, तेरह बिना किसी नुकसान के एक दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद। एक तो इतने कम रन है आपके पास, ऊपर से आप वाइड देके एक्स्ट्रा रन दे रहे हैं, तो ये कैसे चलेगा? आपको रन बचाने होंगे, आप जितने रन बचा सकते हैं उतने रन बचाइए, क्योंकि हमने कई बार देखा है छोटे स्कोर कई बार मतलब क्लोज हो जाते हैं। इस बार आगे बढ़ा
कदमों का इस्तेमाल एक बार फिर इनसाइड आउट खेला है गेंद बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए।
शॉट है।
भैया, क्या होगा?
शेफाली वर्मा रन बनाएगी आज। काहे थे ना आपसे।
तो बना तो रही है भाई,
सत्रह हो गया स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के। वर्मा पहुँच जाएँगी ग्यारह पे। दी शेफाली वर्मा।
क्या बात है। चलिए अब ओवर की पांचवी गेंद को लेकर तैयार होंगी तनुजा कंवर। अभी चार ही गेंद हुई है और तेरह रन दे करके आ चुकी है अपने ओवर्स में, और ओवर में अभी भी दो गेंदें डालेंगी सामने शेफाली वर्मा को।
एक और चौका। अभी एक चौका और आना है दो गेंदों में।
पांच गेंदों में ग्यारह रन बना करके ओवर की पांचवी गेंद का अब वो सामना करेंगी। डायगनल आते हुए तनुजा कंवर बाएं हाथ से राउंड द विकेट आगे बढ़ा, लेकिन इस बार गेंद को फ्लिक किया है, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग की तरफ, वहां खिलाड़ी डीप में मौजूद है और एक रन मिलेगा 18 बिना किसी नुकसान के। एक दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद और मेग लेनिंग अब स्ट्राइक पे आएंगी, जो पांच गेंदों में तीन रन बना करके खेल रही है और यहाँ से अट्ठासी रनों की आवश्यकता। चलिए तो अंतिम गेंद पे कोई रन नहीं आएगा। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी जिसको पंच किया था बैकवर्ड पॉइंट के खिलाड़ी के पास।
यस
दो ओवर की समाप्ति के बाद 18 बिना किसी नुकसान के Delhi कैपिटल्स का स्कोर यहां से 108 गेंदों में अट्ठासी रन चाहिए जीतने के लिए। चलिए यहाँ पे रिक्वायर्ड हो गया चार दशमलव आठ नौ का, तो ये बहुत इजी हो गया है दिल्ली कैपिटल, कैपिटल्स के लिए। और मेग लेनिंग शेफाली वर्मा अगर टिकी रही तो रन रेट में काफ़ी इजाफा करने वाली है वो अपनी टीम के लिए आज।
और आज पता है क्या मेग लेनिंग दूसरा अप्रोच लेंगी। आज बोलेंगी कि शेफाली वर्मा जो है वो आज वो मारे वो मारे और और मेग लेनिंग जो है वो एंकर का रोल प्ले करेंगी आज देखना।
वो उनका कॉन्फिडेंस भी तो वापस चाहिए ना, इसीलिए ज़्यादातर ज़्यादा स्ट्राइक उनको दी जाएगी यहाँ पे, और वो चाहेंगे
हाँ।
बिल्कुल।
कि यहाँ पे जल्द से जल्द शेफाली वर्मा फॉर्म में आए, बिकॉज Delhi कैपिटल्स अकेले मेग लेनिंग्स की परफॉर्मेंस से नहीं जीत सकते। They need a performance from both.
yes
फिलहाल नए ओवर की शुरुआत, पहली गेंद छोटी थी, बैकफुट पे गई, पंच किया इस गेंद को, नहीं रुकेगी गेंद, बाउंड्री के बाहर चार रन के लिए शेफाली वर्मा पहुंच जाएंगी सोलह पे और स्कोर हो जाएगा बाईस बिना किसी विकेट के नुकसान के।
ओहो, दस ओवर में खत्म है। <laughs>
दस ओवर में ख़त्म है।
लग तो ऐसे रहा जैसे बल्लेबाजी शुरू हो चुकी है, दस का रन रेट मेंटेन करते हुए चल रही है दिल्ली कैपिटल्स की टीम, तो दस ओवर में खत्म हो जाने चाहिए मैच।
ठीक है, मैं तो बारह ओवर कहता मैं कल मैंने पंद्रह ओवर कहे थे तो तेरह में ख़त्म हो गया। उस और उससे पहले मैंने चौदह कहा था तो बारह ओवर में ख़त्म हो गया था।
आपने बारह कहा तो दस में खत्म होगा। बाबा आप कहाँ थे? <laughs>
आप कहाँ थे? आप किसी नहीं नहीं, आप अरे शॉट है यार।
आज मैंने बारह कहा है तो दस में खत्म करा दिया। Drive and driven really well, excellent shot, boundary के बाहर एक और चौका मिलेगा। शेफाली वर्मा यू ब्यूटी, 26 पे दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर और शेफाली पहुंच जाएंगी 20 पे।
बिल्कुल। बिल्कुल शफल किया था, थोड़ा सा कदमों का इस्तेमाल भी किया था, रूम दिया था अपने आप को। भले ही किम गार्थ ने उनको जो है फॉलो किया था, लेकिन फिर भी आराम से जो है चौके की तरफ जो है पहुंचाया, इस बॉल को ड्राइव किया था और कवर क्षेत्र की तरफ एक बाउंड्री और मिल गई। तो लगातार दो बॉलों में, पहली दो बॉलों पे चौके आ चुके हैं और 250 के स्ट्राइक रेट से खेलती हुई शेफाली वर्मा। स्कोर हो चुका है 26 बिना किसी नुकसान के। एक और शॉट और थर्ड मैन बाउंड्री की तरफ जो है चौका चला जाएगा।
ओह
रूम जरूर देना चाहती थी लेकिन अपने आप को रोका क्योंकि उनको पता लग गया था कि बॉल आउटसाइड ऑफ स्टंप जा रही है, तो उसको हल्के से गाइड किया और जो शॉट थर्ड मैन की जो, जो फील्डर खड़ी थी उनके सर के ऊपर से ये चौका लगाया। तो भैया आपकी वैसे ही शुरुआत अच्छी नहीं हुई थी बैटिंग में, बॉलिंग में पहली तीन ओवर में पता चल गया कि आप मैच बहुत जल्दी हारने वाले हैं।
तो फाइनली इंडियन टीम की एक ओपनर तो चल गई, अब इंतजार है दूसरी ओपनर के चलने का।
बिल्कुल,
नाम है स्मृति मंधाना, आरसीबी का मुकाबला, इंतजार है। ये एक्स कप्तान है जी, ये दोनों कप्तानी, कप्तान का जो वो है ना वो अच्छे नहीं चल रहे ग्रे गुजरात जायंट्स के।
नहीं बिल्कुल।
पहले पहले वो इंजर्ड हुई, फिर ये इंजर्ड हुई, अब एक और इंजर्ड हो गई, तो भाई ठीक है, सब इंजर्ड ही हो जाओ।
स्नेह राणा की बात चल रही थी।
इकतीस स्कोर।
देखिए ग्यारह से ऊपर की रन गति है तो जल्द ही मैच खत्म होने वाला है ये। लेकिन जो भी हो इस रन चेज में मज़ा इसलिए आएगा कि <clears throat> शुरू से अंत तक आपको आतिशबाजियां देखने का मौका मिलेगा।
बिल्कुल, आतिशबाजियाँ तो दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई के मैच में देखने का मौका मिल ही रहा है, क्योंकि ये दोनों, दोनों ही टीमों की ओपनिंग बैटर जो है वो ताबड़तोड़ हिटर है, आंख बंद करके रन बनाना वो जानती हैं। पांचवी गेंद डाउन द लेग साइड, बहुत ज़्यादा खराब वाइड बॉल, सोचने में मजबूर किया है गेंदबाज को कि करिए कहाँ करेंगी गेंद।
करें <laughs> करें हाँ आपने और वो और लेनिंग को अगर आप थोड़ा सा पैड पे देंगे तो आपको फाइन लेग की तरफ चौका लगा देंगी।
लेग स्टंप, लेग स्टंप के बाहर करी तो इनसाइड आउट खेल दिया, आगे करी तो लंबा मार दिया, बाहर करा तो थर्ड मैन पे मार दिया,
तो बस आपके पास क्या बच रहा है?
बस
कुछ नहीं।
वाइट बॉल
<laughs> वाइट बॉल
<laughs> क्या बचा है
बची है, वाइट वही
बच रही है, वही
कुछ नहीं,
वाइट करा लेना है, सही है।
डाल रही हैं।
सही चल रहा है।
Best strike rate by top three order Delhi Capitals का सबसे बढ़िया होना ही था भैया।
बत्तीस,
154 सेकंड नंबर पे गुजरात जायंट्स हैं 149 के साथ। बैटिंग देख के लगा नहीं वो वैसे, है ना?
चलिए
भाई वो पिछले मैच का
<laughs>
स्ट्राइक दे दिया अब यहाँ पे,
था ना, दो सौ रन बनाए थे, दो सौ बनाए थे।
सोफिया डंकली की वजह से।
अब आप सोफिया डंकली को बिठा देंगे तो फिर ऐसे ही होगा आपके साथ। क्या एक्सपेक्ट करते हैं हम।
यहाँ यहाँ पे स्ट्राइक दिया है शेफाली वर्मा को और ओवर में अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है। शेफाली वर्मा 10 गेंदों में 25 रन बना करके खेल रहे हैं। वहीं बात करें मेग लेनिंग की तो सात गेंदों में चार रन, यानी कि आज एक सपोर्टिंग रोल के में नज़र आती हुई यहाँ पे मेग लेनिंग। और उनके लिए भी अच्छी बात होगी कि उनके साथी बल्लेबाज थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गेन करेंगी ताकि आने वाले मैचेस में वो अच्छा खेल सकें। ओवर की अंतिम गेंद, दाएं हाथ से over the wicket, full length की बॉल थी लेग स्टंप के बाहर, उसको पीछे हटते हुए गेंद को खेल दिया लॉन्ग ऑन पे, वहां खिलाड़ी मौजूद था इसलिए एक ही रन। चौंतीस बिना किसी नुकसान के तीन ओवर की समाप्ति के बाद और यहाँ पे स्ट्राइक होगी शेफाली वर्मा के पास नए ओवर में।
और आखिरी बॉल पे रिस्क लेना इसीलिए भी सही नहीं समझा क्योंकि आपने 16 रन ले लिए इस ओवर में।
और क्या यार, और क्या चाहिए,
जब आपने 16 रन बना लिए, don't have to take any risk at all. और यहाँ पे 10 विकेट से जीतना चाहेगी दिल्ली कैपिटल्स की टीम, ज़रूर चाहेगी कि हम 10 विकेट से जीतें, बट uh, देखते हैं कि क्या गुजरात जायंट्स एक विकेट निकाल पाएंगे।
कुछ है ही नहीं।
फिलहाल स्ट्राइक पे शेफाली वर्मा है, एक ताबड़तोड़ हिटिंग की तरफ वो जा रहे हैं।
चलिए काफ़ी सारे कमेंट्स यहाँ पर आ रहे हैं। आकाश ब्लास्ट हमारे साथ जुड़े हुए हैं और दर्शप्रीत सिंह है हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एक्स वाई जी कह रहे हैं कि can Rohit Sharma break Chris Gayle international sixes record?
यहाँ पे एक और चौका लगा दिया, फुल लेंथ की बॉल थी ऑफ स्टंप के बाहर, उसको ड्राइव किया गेंद सीधे लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की ओर चौके के लिए।
Time है। बिल्कुल यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि आ, रुकने का नाम नहीं ले लिए शेफाली वर्मा, पहले ही बॉल पे यहाँ पे बाउंड्री लगा दी है लॉन्ग ऑफ की तरफ और एशले गार्डनर जो है बॉलिंग कराने के लिए आए, उनका स्वागत काफी ही एक्सप्लोसिव तरीके से किया है। अड़तीस हो चुका है स्कोर तीन दशमलव एक ओवर के बाद। दूसरी बॉल के लिए तैयार है, शफल किया, खेला है उसको स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ, एक और बाउंड्री मिल जाएगी।
ओहो
वैसे खेलना चाहती थी वो डीप मिड विकेट की तरफ, लेकिन toe end of the bat लगा, लेकिन फिर भी बाउंड्री मिली है तो, तो कोई दिक्कत है ही नहीं फिर।
जी हाँ, फील्डर पीछे था ही नहीं। बिल्कुल रन आने चाहिए कहीं से भी आए।
यस यस
और लगातार दो चौके इस ओवर में भी लगा चुकी है शेफाली वर्मा। एशले गार्डनर आई हैं अपना पहला ओवर लेकर के और उनकी भी शुरुआत शेफाली वर्मा ने खराब कर दी। ओवर की तीसरी गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार स्लॉग स्वीप किया गेंद सीधे मिड विकेट बाउंड्री के ऊपर से छह रन।
छक्का, ओए होए, मजा आ गया भाई, मजा आ गया भाई।
शॉट ऑफ द डे.
देखिए भले ही मैच जो है वो आ, बिल्कुल नीरस है, हमें पता है दिल्ली जीत जाएगी, लेकिन जिस तरीके से बैटिंग यहां पर हो रही है शेफाली वर्मा की तरफ से, वो इंटरेस्टिंग बना रहा है मैच। पिचहत्तर मीटर का छक्का और मिडल ऑफ द बैट से स्लॉग स्वीप घुटने पे गई और छक्का लगा दिया डीप मिड विकेट की दिशा में।
ओहो और भाई इसमें बल्ले का फ्लो था बिल्कुल, ताकत लगाई नहीं थी, बच गई।
बिल्कुल यार, ओए ओ बच गई।
यहाँ पे फुल टॉस बॉल थी, उस पर पुल करना चाहती थी लेकिन बल्ले का निचले हिस्सा लेके गेंद स्टंप्स के नजदीक से निकली थी तो यहाँ पे बची।
मुझे लगा कुछ ज्यादा ही तारीफ कर दी तो
<laughs>
भा ये तो भावनाओं के साथ खेल रहे हैं भाई, ये तो गुजरात जायंट्स की भावनाओं के साथ खेल रहे हैं।
उसके बाद चले गए। सही है।
और यहाँ से गुजरात जायंट्स
देखिए ना, मेग लेनिंग चार पे है और शेफाली वर्मा चालीस पे।
दस गुना ज़्यादा रन।
दस गुना ज़्यादा दस गुना लगाम ले रही हैं वो इस समय शेफाली वर्मा।
और उनसे सिर्फ़ आठ ही बॉलें ज़्यादा खेली हैं उन्होंने।
बिल्कुल।
सात बॉलें वो भी खेल चुकी हैं वैसे।
उस बट मैं आपको बताऊँ, पिछले मैच में जो उन्होंने कहा था ना कि मुझे ऑरेंज
फ़िलहाल मेग लैनिंग स्ट्राइक पे आएँगी। पंच किया बॉल को और
ओए शॉट है
अरे
चौका लगा दिया।
यार।
यार वाह
ये भाई I am I am sorry to say Shafali Verma ने बहुत अच्छे शॉट खेले, लेकिन ये बेस्ट शॉट है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल इसमें टाइमिंग थी, इसमें प्लेसमेंट थी, सब कुछ इसमें देखने का मौका मिला।
हाँ टाइमिंग थी। सही में।
उछाल मिला था गेंद को, ऑफ़ स्टंप पे थी ये, पीछे की तरफ़ बैंट हुई और कट कर दिया गेंद को। बहुत ही अच्छा शॉट था ये, जिसको चौके के लिए
भाई ये पंच था।
अरे कितने प्यार से शॉट मार बिल्कुल।
निकाला है, सहलाया है इन्होंने गेंद को और 27 गेंदों में तिरपन रन की पार्टनरशिप हो गई है। बारह नहीं, मैं गलत बोल गया भाई, दसवीं ओवर में चेज हो जाएगा वाकई में।
बिल्कुल। चलिए, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो उसके कर लीजिए एक और चौका।
ये भी चौका है, एक और कॉपी कैट शॉट।
उतना ही अच्छा शॉट, उतना ही अच्छा शॉट, और ये ओवर में एक बॉल को छोड़ के बाकी हर जगह पे छक्के चौके आए हैं। चार चौके, एक छक्का लग चुका है।
तेईस रन तेईस रन।
तेईस रन आए हैं इस ओवर में। तो मेरे ख्याल से सबसे महँगा ओवर है ये अभी तक आ, आ, इस WPL का। I don't know कि मुंबई वाले मैच में जिनमें उन्होंने 200 रन बनाए थे, क्या कोई ऐसा ओवर आया था राज जिसमें तेईस या चौबीस के ज़्यादा रन पड़े हो? कुछ याद हो आपको अगर?
यार ऐसा तो याद नहीं, लेकिन मैं ये तो कह सकता इस मैच का सबसे महँगा ओवर है।
सबसे महँगा ओवर तो है ही। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को, और ज़रूर चेकआउट कीजिए हमारे आज के स्पॉन्सर जो कि है मोस्ट प्ले। उस अगर आप चेकआउट करना चाहते हैं तो पिंड जो कमेंट सेक्शन में पिंड है ये उनका कमेंट, वहाँ पे जाके जो है चेकआउट कर सकते हैं और आप जीत सकते हैं ढेर सारे इनाम अगर आप वहाँ पे जो है खेलते हैं।
कमेंट
और सबसे बढ़िया बात है कि हंड्रेड परसेंट वेलकम बोनस है, तो अगर आप पाँच सौ का डिपॉजिट करते हैं तो आपको पंद्रह सौ मिलेगा। तो इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है यार।
my God.
तो जाइए चेकआउट कीजिए और इनाम जीतिए बहुत सारे।
और चेकआउट कीजिए और अपनी स्किल्स का यूज़ कीजिए।
यस
चलिए यहाँ पे चार ओवर की समाप्ति के बाद सत्तावन है बिना किसी नुकसान के Delhi Capitals का स्कोर और उनचास रनों की आवश्यकता।
आपने
दस ओवर से पहले ये मैच खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है।
आपने स्किल्स की बात करी तो मैं सोच रहा हूँ मैंने गलती करी यार। मैं यहाँ बैठ के प्रिडिक्शन कर रहा था, मैं सोच रहा पहले जाके मैं रजिस्टर करता,
अरे
हाँ।
500 के 1500 ले लेता, उसके बाद तो 1500 के 1500 एक विकेट पे लगाता, वो सीधा चालीस हज़ार हो जाता।
सही में
भाई साहब देख रहे हैं, देख रहे हैं यूवी भाई का।
अरे यार चलिए, अगर आप गलती नहीं करना चाहते हैं हमारी तरह, फिलहाल चौका मिल जाएगा,
यहाँ शेफाली वर्मा ने कोई गलती नहीं की और फिर से गेंद को मिड ऑन के खिलाड़ी के ऊपर से मारा है चौके के लिए। तो भैया आज रुकने का नाम नहीं लेंगी वर्मा। चौवालीस रन बना चुकी है सोलह गेंदों में, और अगर छक्का लगा दिया तो इस आईपीएल का सबसे तेज अर्धशतक होगा ये।
हो जाए, क्योंकि उन्होंने 18 गेंदों में बनाया था ना
बिल्कुल होगा।
जी हाँ,
सोफिया डंकली ने। यस
चलिए शेफाली वर्मा छक्का लगाइए,
शेफाला शेफाली वर्मा भी लाइक मैं झुकेगी नहीं।
<laughs>
सात चौके दो छक्के लगा चुके हैं यहाँ पे।
छक्का लगाओ यार।
फास्टेस्ट 50 के लिए ज़रूर जाना चाहेंगे। अगर एक छक्का इस बॉल पे लगता है तो fastest 50 of women's premier league हो जाएगा।
भाई
शॉट बैकफुट पे जाके पंच किया इस बार, गेंद जाएगी लॉन्ग ऑन की तरफ, मिसफील्डिंग होगी यहाँ पे, एक रन मिलेगा और स्कोर हो जाएगा बासठ बिना किसी विकेट के नुकसान के।
बेहतरीन बैटिंग, चवालीस रन और चाहिए चौरानवे बॉल्स में। लेनिंग्स की बारी है अब, मतलब पिछली दस बॉल्स दे, पिछली दस बॉल्स
कहाँ से बचेंगे आप?
सही में शेफाली नॉन स्ट्राइकर एंड पे आते हैं तो मेग लेनिंग आ जाती है, वो आके चौके मारने लगती हैं।
देखिए आप,
वो तो शुक्र कीजिए आज मेग लेनिंग शेफाली वर्मा को स्ट्राइक देने के मूड में, नहीं तो वहां से भी पिटाई पड़ती है आपको।
हाँ। सही में।
आप पिछली दस बॉल्स देखिए भाई, छः चार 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 छः चार, down the leg side, wide ball signal और
O और
ऊपर से चलो विकेट कीपिंग भी नहीं हो रही है।
विकेट कीपर कह रही मैंने इसको स्ट्राइक देना ही नहीं है, <laughs> आप शेफाली से ही बनवा लो, कम से कम इंडिया के नाम तो आएगा। एक एक्स्ट्रा के साथ एक वाइड भी मिलेगी और स्कोर जो है चौंसठ हो जाना चाहिए।
दो रन। जी हाँ, चौंसठ बिना किसी नुकसान।
यहाँ चौसठ हो गया, चार दशमलव दो ओवरों में चौसठ रन बन गए भाई साहब, है ना? यही है, क्या जबरदस्त शुरुआत है भाई ये।
जी हाँ हाँ बिल्कुल सही है,
मेरे ख्याल से ये सबसे बढ़िया शुरुआत है अब तक की इस आईपीएल की।
कमाल की। हाँ, इस आईपीएल की, इस वुमेन्स आईपीएल की।
यस,
चलिए तो ओवर की तीसरी गेंद को लेकर तैयार है गेंदबाज मानसी जोशी। सामने होंगी सीधे हाथ के बल्लेबाज शेफाली वर्मा। पांच रन चाहिए उन्हें अपना अर्धशतक पूरा करने के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर थी फुल लेंथ की गेंद, उसको कट किया गेंद सीधे पॉइंट बाउंड्री की ओर चौके के
चार रन,
छह ओवर में भाई
लिए।
बहुत ही जबरदस्त शॉट।
और कम करना है,
और ये इस चौके के साथ इतना तो है कि फास्टेस्ट तो नहीं बनेगा, लेकिन सेकंड फास्टेस्ट जरूर बन सकता है उन्नीस गेंदों में, ये जरूर बन सकता है अभी।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन जबरदस्त शॉट, यॉर्कर करानी चाहती थी, स्लो यॉर्कर, लेकिन
स्लोअर डिलीवरी थी,
बॉल बहुत अच्छी है,
रूम दिया अपने आपको। बॉल अच्छी थी लेकिन रूम दिया और उतना ही अच्छा शॉट लगाया।
अगर स्टंप्स की लाइन में होती तो अच्छी गेंद होती है।
बिल्कुल, और पॉइंट दिशा में ये चौका मिल जाएगा। अठारह गेंदों में उनचास रन बना चुकी हैं, स्ट्राइक रेट है दो सौ बहत्तर का। तो भैया एक रन चाहिए सिर्फ पचास बनाने के लिए, और वो मेरे ख्याल से इसी ओवर में कंप्लीट कर लेंगे।
भाई
तीन बॉलें अभी भी बाकी हैं, क्रीज के बाहर जो है ज्यादा उनका रहता है। पहले ही शफल कर लिया है, फिर से शॉट लगाया है यहाँ पे, एक ही रन मिल पाएगा।
ओह
तो उन्नीस गेंदों में पचास रनों की पारी खेली है यहाँ पे शेफाली वर्मा ने। जबरदस्त नॉक यहाँ पे शेफाली वर्मा का। पिछले मैच में कुछ ज्यादा खास नहीं कर पाई थी, लेकिन आज फिर से प्रूव किया कि why she is such an integral part of team India and team Delhi Capitals.
बिल्कुल सही बात है। आज भैया 19 गेंद में ही 50 रन पूरे कर दिए, तो जो भी आत्मविश्वास हासिल करना था उनको उम्मीद करते हैं इस पारी से हो गया और आने वाले मुकाबले में ये अच्छा करे।
अब वो तैयार है, अब वो तैयार है और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी सोच रखी लेनिंग्स ने।
Yes,
आ, मैं बात कर रहा था ना कि पिछले मैच में उन्होंने हाईएस्ट रन बनाए थे मुंबई के खिलाफ, I think forty nine या फिफ्टी बनाए थे उन्होंने।
hmm, yes, और शॉट है भाई,
यहाँ पे पुल किया गेंद सीधे मिड विकेट बाउंड्री की तरफ, लेकिन खिलाड़ी डीप में है और एक अच्छी फील्डिंग वहां पे और दो रन मिले मेग लेनिंग को।
नहीं रुकनी चाहिए यार, नहीं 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 मत रुको यार।
यहाँ पे इकहत्तर हो गया है दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर बिना किसी नुकसान के।
ये तो गद्दारी है ना। जॉर्जिया वेयरहम ने अपनी ही कैप्टन का वो क्यों क्यों नहीं छोड़ा?
<laughs>
ऐसा नहीं आपको खेलना नहीं खेलना ऑस्ट्रेलिया की टीम में। <laughs>
चलिए यहाँ पे खड़े होके सबने तालियों के साथ अभिनंदन किया शेफाली वर्मा का और कैप्टन ने भी सराहा उनकी इस पारी को।
तो उन्होंने पोस्ट मैच में ये कहा था कि मैंने तो परफॉर्मेंस कर ली ठीक है, लेकिन टीम को मेरा साथ देना होगा और टीम पूरी टीम को परफॉर्म करके देना होगा, तभी हम इस टूर्नामेंट में सर्वाइव कर पाएंगे।
यस
और इसीलिए उन्होंने आज डिसाइड किया कि मैं लेनिंग्स को ज़्यादा दूंगी। इस बार डायरेक्ट हिट लगती तो शायद शेफाली वर्मा जो है वो पवेलियन का रास्ता देखती हुई नज़र आती। फिलहाल नॉट आउट रहेंगी। थर्ड अंपायर को ज़रूर रेफर किया गया है। सिंगल के साथ लेनिंग पहुंच जाएंगी पंद्रह पे। दिल्ली का कैपिटल का स्कोर हो जाएगा बहत्तर बिना किसी विकेट के नुकसान के पाँच ओवर की समाप्ति के बाद।
तो यहाँ पे रन आउट चेक किया जाएगा, लेकिन ऐसा लगता है कि अच्छी तरीके से पहुंच गई हैं बल्लेबाज, तो नॉट आउट का ही डिसीजन आएगा। और ये जी हाँ, आराम से पहुंच गई थी, तो यहाँ पे रन आउट का कोई मौका नहीं। दिल्ली का स्कोर होगा पाँच ओवर की समाप्ति के बाद बहत्तर बिना किसी नुकसान के। <clears throat> यहाँ पे नब्बे गेंदों में चौंतीस रनों की आवश्यकता, तो नब्बे गेंदें छोड़ दीजिए, मैं कहूँगा चौंतीस रनों की आवश्यकता इस मैच को जीतने के लिए।
यस
रिक्वायर्ड रन, रन रेट आप जानना चाहेंगे दो दशमलव दो सात का, मतलब कुछ नहीं, और करंट है चौदह दशमलव चार शून्य का।
हम्म
तो इस WPL की सबसे अच्छी शुरुआत मैं कहूँगा इस टाइम दिल्ली कैपिटल्स करते हुए, और ये ओपनिंग जोड़ी आप कह सकते हैं WPL की सबसे मजबूत ओपनिंग जोड़ी है और शायद बनी रहेगी
बिल्कुल बिल्कुल है भाई। यही है, मैं तो यही कह रहा हूं कि अगर आपने इन दोनों को आउट कर लिया ना, आप तभी दिल्ली से मैच जीत सकते हैं।
भाई
मुंबई से।
नहीं, मैं दिल्ली से, अगर आपने इन दोनों को आउट कर दिया तो।
हाँ मतलब अगर
भाई पकड़ने नहीं चाहती वो आके रुक गई, विकेट कीपर भी जाके रुक गई, तीसरे प्लेयर आके बॉल उठा।
हाँ
They are not even catching the ball यार, मतलब क्या बोलूं यार मैं।
क्या कि मेरी कमर में दर्द है, तू उठा ले बॉल।
और ये शायद एक्स्ट्रास के रन है, ये एक बॉल हो गई, नहीं दो दो रन के साथ लेग बाइस का इशारा शायद अंपायर का आएगा। चौहत्तर हो जाएगा स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के। अब दूसरी गेंद का सामना करेंगी लेनिंग्स, और ये बहुत डिस्ट्रक्टिव है। मैं आपको बता दूं, चार मैचेस में 200 रन बनाया मैगी लेनिंग्स ने।
मैं के लिए
मैगी लेने वाह,
भूख लग रही है भाई, अब मैगी याद आ रही है मुझे। <laughs> इस बार कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को ड्राइव जरूर किया है, मिस फील्ड, एक रन मिलेगा, एक ही रन मिलेगा। सोलह हो जाएगा लेनिंग का स्कोर। मैग ठीक है, मैगी लेनिंग पिचहत्तर डीसी का स्कोर, इकतीस रन और चाहिए। और कितनी गेंदें कहूँ, अट्ठाईस गेंदें और बची हैं।
अट्ठाईस गेंदे मतलब मैच जीतने के लिए ना, मेरे ख्याल से उससे भी कम, कहीं दस ओवर दस गेंदों में ही खत्म ना हो जाए, जिस तरीके से शेफाली वर्मा खेल रही हैं।
एक बार फिर सीधा फील्डर के पास जाएगी। मिड ऑफ फील्डर को लगाया गया है सिंगल्स रोकने के लिए। हालांकि ये पहली बार उन्होंने सिंगल रोका है, इससे पहले हर बार मिस फील्ड करके सिंगल दे देती हैं। अगली बॉल के लिए तैयार, मुझे लग रहा है इनसाइड आउट करके चौका खेलेंगे। इस बार कदमों का इस्तेमाल करके सीधा थप्पड़ लगाया है गेंद बाउंड्री के बाहर।
छह रन,
छह रन, इक्यासी हो जाएगा इसको दिल्ली कैपिटल्स का। बॉलर की कमर, घुटने, सर सब तोड़ दिए हैं यहाँ पे, क्योंकि बॉलर को समझ ही नहीं आ रहा क्या गेंद करनी है। स्टंप के बाहर करेंगी तो कट लगता है, और आगे करती है तो कदमों का इस्तेमाल कर के मिल जाता है, छोटी बॉल करती है तो कट मार दिया जाता है। मतलब what is going on man
बिल्कुल, ये कमाल की गेंद हो सकती थी, लेकिन आगे बढ़ के उसे फ्लाइटेड बनाया, स्टंप्स की लाइन में गेंद थी और गेंदबाज के ऊपर से लॉफ्ट कर दिया था छक्के के लिए। इस बार फिर से लॉफ्ट किया है गेंद सीधे
छक्का भाई छक्का।
ये भी छह है भाई, ये भी छह है, मंगा लीजिए।
मिड एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की तरफ़ छक्के के लिए।
हवा में गेंद जाएगी पार्किंग स्लॉट में, छह रन्स मिल जाएँगे और छह रन के साथ सतासी हो जाएगा स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के। भाई नहीं नहीं नहीं, अड़तीस बॉल ज़्यादा बोल दी थी, मैं कह रहा हूँ छह ओवर में मैच खत्म हो जाएगा, सुनते ही नहीं है मेरा कोई।
ओह यार, उन्नीस रन चाहिए भाई, अब जोड़ लो ना कितने गेंदे चाहिए, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ गेंदे और।
छठा ओवर था क्या ये? पांचवा ओवर था, छठा ओवर था ना ये, ठीक है, बस अगले ओवर, अगले ओवर में ख़त्म है बस।
जी अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है छठे ओवर की।
नहीं अभी एक ओवर और लगेगा, साढ़े सात ओवर में मैच ख़त्म होगा।
और शेफाली का स्वैग ये लिखा आया था बड़े स्क्रीन पे और बनता है ऐसा लिखा आना, क्योंकि आज <clears throat> उन्हीं का दिन है और बल्लेबाज के रूप में वही आज छाती हुई हर जगह नजर आती हुई। और मेग लेनिंग की भी तारीफ करनी होगी, इतनी बड़ी बल्लेबाज है, लेकिन आज शेफाली वर्मा को स्ट्राइक करने का मौका दिया है। मेग लेनिंग ने तेरह गेंदों का सामना किया, सोलह रन बना करके खेल रही है और अपनी पारी में अब तक वो दो चौके लगा चुकी हैं। छक्के भी तो लगाए थे अभी। चलिए तो ओवर की अंतिम गेंद पे कोई रन नहीं, स्कोर अभी सत्तासी बिना किसी नुकसान।
ये ये वो थी ना, ये वही थी ना
जी कौन?
कौन?
गुजरात जायंट्स की कोच वो है ना, मेंटर
शेफ वो हरमन नहीं यार, क्या नाम है,
मेंटर है। नहीं वो है मिथाली राज।
मिथाली
मिताली राज।
मिथाली राज यस
राज मेंटर है शायद, मेंटर है कोच
जी हाँ,
कोच कोच तो रेचल हेन्स है ऑस्ट्रेलिया की।
है, मिथाली राज मेंटर है, बताइए।
हम्म। तो क्या ही यार पता है क्या मैं इसलिए कोच को पता है कभी इतना कुछ क्यों नहीं कहता हूँ भैया कोच तो अपना काम कर रहा है। आप अगर वहाँ फ़ील्ड पे जाके एकदम विपरीत उससे कुछ कर दें तो उसमें कोच की क्या गलती है बेचारे की?
बट एटलीस्ट देखिए मेंटर और कोच के हाथ में ये तो होता है ना कि टीम सिलेक्शन करनी है, तो इतना तो समझ में आना चाहिए। मतलब कोई लॉजिक ही समझ नहीं आया मुझे कि क्यों आज उनको बिठाया गया।
हाँ वो तो है बिल्कुल है।
मतलब या तो ये तय था कि हमें हारना ही है, हमें जीतना ही नहीं है, या वीकेंड वाइब ज़्यादा आ गई थी, जल्दी मैच ख़त्म करना है।
हम्म। हाँ क्या जल्दी करो आज पार्टी करने के लिए जाना है।
समझ गया मैं, मुंबई की टीम की तरफ से पार्टी थी आज, अंबानी जी ने पार्टी दी थी।
हम्म।
सतासी बिना किसी विकेट के नुकसान के इस द स्कोर. उन्नीस रन चाहिए, अट्ठारह चाहिए, उन्नीस चाहिए, उन्नीस रन चाहिए।
उन्नीस
क्या बॉल गायब हो गई क्या ये ओवर हो गया?
ओवर हो गया ना,
स्ट्रैटेजिक टाइम आउट ले लिया गया है जिसकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी।
क्या ही प्लानिंग करोगे अब।
नहीं यार वो एक्चुअली ऐड का पैसा होता है ना उसमें, तो वो
ऐड तो दिखानी है।
दिखानी है
ऐड तो भैया उतनी दिखेगी दिखेगी जितना उन्होंने बोला है। वैसे भी अब आईपीएल तो फ्री दिखा रहे हैं।
चलो नहीं हुआ था भाई, शुरू हो गया मैच दोबारा से।
<laughs> आईपीएल फ्री दिखा रहे हैं जियो सिनेमा तो यहीं से पैसा बना रहे हैं कुछ।
भाई।
सही बात है।
फ्री दिखा तो रहे हैं लेकिन बहुत गंदी चाल है।
अरे वो तो है ही भैया आपको लग रहा है रिलायंस ऐसे ही कर लेगा।
रिचार्ज कराना पड़ेगा आपको, दो जीबी का एक मैच है,
रिलायंस।
तो या तो हैवी रिचार्ज कराइए या एक्स्ट्रा रिचार्ज कराइए।
अरे गए।
घर में वाईफाई नहीं है तो आप करते रहेंगे। पहली गेंद पैड्स पे थी और लेनिंग्स ने कहा मैं शेफाली से ही फिनिश कराना चाहूँगी। सीधे बैट से ड्राइव करा, सिंगल लिया, स्कोर हो जाएगा अट्ठासी बिना किसी विकेट के नुकसान के। इतना स्कोर तो उनके अट्ठारह ओवर में हुए थे जितना सातवें ओवर में हो गया है। अब पाँच गेंदें बची हैं और अट्ठारह रन चाहिए।
हैं?
अरे सात ओवर में ख़त्म होना है, इसी ओवर में ख़त्म करा।
इसी ओवर में ख़त्म करवाना चाहते हो मतलब? चलिए ठीक है, मेक सेंस। चलिए तो ओवर की दूसरी गेंद को लेकर तैयार हैं मानसी जोशी।
यार खाना आ चुका है ना, भूख लग रही है।
हाँ भूख लग रही है।
सोलह रन दिए अपने ओवर्स के दौरान और अगली गेंद का सामना करेंगे शेफाली वर्मा।
और शॉट है
इस
या शॉट है,
भाई चार रन।
बार फिर से खेला,
बेहतरीन shot. Go Shafali go, go Shafali go.
Off stump पे गेंद थी फुलर लेंथ की, जिसको ड्राइव किया और गेंद को कवर्स के खिलाड़ी के ऊपर से मारा था और गेंद सीधे डीप कवर पे चौके के लिए रूम बनाया था।
यार ये मैन ऑफ द मैच वाली पारी है, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं मिलेगी,
है। प्लेयर ऑफ द मैच.
पाँच विकेट उनको मिला था ना
नहीं मिलेगा ना भाई। पाँच विकेट लिया
हाँ पाँच
मेरिजन कैप को।
था उन्होंने, एक विकेट के बीस रन मिलते हैं तो वैसे ही सौ उनके हो जाएंगे, तो मैन ऑफ द मैच उनको मिल जाएगा।
विकेट मेरिजन कैप ने।
और यहाँ पे तो कोई और अवार्ड है भी नहीं ना शायद, एक ही अवार्ड है शायद।
हाँ यहाँ पे एक ही है, यहाँ पे वो नहीं है कि छः छः अवार्ड दे रहे दे रहे हैं।
भैया मैन ऑफ द मैच नहीं, player of the match.
player of the match है यहाँ पे, सिक्स वाला भी है शायद, सिक्सर वाला है तो तो शेफाली को मिल ही जाएगा।
फिक्सर वाला है तो फिर एक फिर एक लाख रुपए मिल जाएंगे शिफाली को, सही है।
हम्म
छह ओवर दो बॉल्स बानवे बिना किसी विकेट के नुकसान के। Fourteen more needed, four balls to go. Back foot पे गई है, इनसाइड आउट खेल दिया है, हवा में गेंद बाउंड्री
ओले
छक्का
की तरफ, छह रन, इट्स अ सिक्स।
छह रन, चलो भाई। मैं तो कहता हूँ थोड़ा सा और ज्यादा स्कोर होता तो सौ हो सकती थी इनकी, थोड़ा सा होना चाहिए था, थोड़ा सा <laughs> है ना, तो मजा आता, मजा आता, मजा आता कि सौ हो जाती इनकी।
कर दे, देख लो, ठीक ठीक लगा लो।
पच्चीस पे बहत्तर बना दिए यार भाई साहब, बेल दिया अच्छे से।
छह
छक्का है भाई।
दो सौ अट्ठासी का स्ट्राइक रेट है।
छक्का है भाई, अरे छक्का है यार।
अरे भाई इतनी अंदर गिरी यार, ये कभी कभार ना बहुत ही इरिटेटिंग चीज होती है।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
कह रहा अंपायर कह रहा है थोड़ा सा काम मेरे को भी कर लेने दो।
थर्ड अंपायर को पैसे देने भाई।
हाँ हाँ
आठ रन और चाहिए, इक्यासी गेंदे, ओ सॉरी तीन गेंदे बची है, माफी चाहूंगा, <laughs> तीन गेंदे बची हैं, आठ रन चाहिए। शेफाली वर्मा ऑन फायर, पच्चीस गेंदों में बहत्तर रन बना के वो खेल रही हैं और ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस इस समय चलती हुई। छोटी बॉल
ओहो,
ओए बच गई।
कट करने का प्रयास, शेफाली वर्मा भी बच गई और बाउंड्री भी बच गई।
<laughs>
इस पे अपर कट खेलना था
नाखुश हुई खुद से क्योंकि इस बॉल को उन्होंने मिस कर दिया, क्योंकि उनका मानना अगर बल्ले में लगती गेंद छक्के के लिए जाती है और जिस हिसाब से खेल रही है तो छक्के के लिए जा भी सकती थी ये गेंद।
यार, क्या बढ़िया गाड़ी है यार सफारी डार्क।
यहाँ पे छब्बीस गेंदों में बहत्तर रन बना दिए हैं शेफाली वर्मा ने।
ये इन्होंने उसकी कॉपी बना दी वो जो उनकी अभी आई थी
और मेग लेनिंग की बात करें तो
हैरियर
नहीं,
चौदह गेंदों में सत्रह रन बना करके वो नॉन स्ट्राइकर एंड पे मौजूद हैं।
एक और है ना हुंडई की जो ऊंची वाली गाड़ी, क्या नाम है
क्रेटा
आठ रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए और ओवर की पांचवी गेंद को लेकर तैयार है मानसी जोशी।
अभी याद आएगा तो बता
सामने होंगी सीधे हाथ की बल्लेबाज शेफाली वर्मा, दाएं हाथ से ओवर द विकेट ये गेंद, ये फिर से छोटी गेंद थी लेकिन इस बार डक किया, इसको जाने दिया, लेकिन
ये वाइट होगी यार, ये तो वाइट होगी, ये तो वाइट है।
वाइड है।
पिछली पिछली वार्निंग मिल चुकी ना।
वाइड दे दी गई अंपायर्स के द्वारा।
हम्म
एक बाउंसर का शिकार ऑलरेडी हो चुकी थी, हालांकि ये नो होनी चाहिए थी क्योंकि एक बाउंसर के बाद तो नो होती है।
चलिए कोई नहीं। वाइड ये एक ही बात है रन वहाँ से आता है यहाँ से आता है एक ही।
फिर वहाँ फ्री हिट मिलती है यार फ्री हिट मिलती मैच खत्म हो जाता।
फ्री हिट हाँ।
आपको लगता है अभी फ्री हिट की ज़रूरत है शेफाली वर्मा को?
नहीं।
चलिए कोई बात नहीं बिना फ्री हिट के लगा दे भाई।
उनको फ्री हिट हर ओवर में वैसे ही मिल रही है।
सारी फ्री हिट है भाई और जो नहीं है उनको फ्री हिट बना रखा है।
एक दो तीन चार पाँच।
All over the ground sixer लगाया all
भाई साहब पाँच छक्के लगाए
पाँच छक्के लगाए हैं नौ चौके लगाए हैं।
over the ground
भाई साहब
all over the park sixes लगे हैं आज। दो गेंदे बची हैं।
ओवर की पांचवी गेंद, सामने सीधे हाथ की बल्लेबाज शेफाली वर्मा। ऑफ़ स्टंप की ओर शफल किया और हल्के हाथों से वापस गेंदबाज के पास खेल दिया, रन का कोई मौका नहीं।
गुड बॉल
स्कोर अभी निन्यानवे बिना किसी नुकसान के 6.5 ओवर की समाप्ति के बाद ओवर में अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी है। और इस ओवर में तो यूवी भाई मैच खत्म नहीं होगा तो आपको अगले ओवर का वेट करना ही पड़ेगा।
करना ही पड़ेगा सही है वो तो है।
नहीं मैं एक वाइट करा के फिर छक्का पड़वाऊँगा।
चलिए बाबा, आप कहाँ थे?
वैसे मुझे आयुष आयुष भाई आ, क्या
ये कौन है?
बोलिए ना।
क्या कह रहा था मैं?
देखिए देखिए वो वो दंग रह गए ना।
मैं कुछ <laughs>
शॉर्ट्स देख के।
ऐसा कुछ शॉट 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 बहुत अच्छा शॉट था।
शॉर्ट शॉट इतना अच्छा था मैं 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 वर्ड भूल गया।
कैमरे का बहुत अच्छा शॉट था वहाँ पे। सही में।
आउटसाइड द स्टंप की बॉल फ्लैट बाउंड्री जाएगी एक्स्ट्रा कवर पे चौके के साथ ओवर की समाप्ति हो जाएगी। 103 हो गया स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान के एक बॉल और लगेगी यार।
चले यहाँ पे राम किशोर चौधरी पूछ रहे हैं कि बेथ मोनी क्यों नहीं खेल रही है? भैया उनको इंजरी हुई थी पहले मैच में तो अब वो लगभग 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 है पूरा ही बाहर हो चुकी है वुमेन्स प्रीमियर लीग में नहीं खेलेंगे।
तो रिप्लेसमेंट आ गई तो भारी है ना।
रिप्लेसमेंट आ गई है लॉरा वुलवर्ट तो अब बेथ मोनी नहीं खेलेंगे।
हाँ तो मैं ये कह रहा था कि दिल्ली कैपिटल्स के खेमे में एक एक प्लेयर जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, जो हर मोमेंट को एंजॉय करती है, वो है Jemimah
बताइए। हम्म।
Jemimah Rodrigues.
Rodrigues.
वो है ही भाई वो भैया मैं वो है ही वो है ही।
She seems to be always happy no matters what is happening she always enjoy the moments.
और same Same चीज़ करती है यूपी वॉरियर्स के लिए ग्रेस हैरिस। जब भी वो मैच नहीं खेल रही थी वो मैच भैया वो जब एक एक विकेट गिर रहा था ना तो इकलौती प्लेयर थी जो फिस्ट एयर में डाल रही थी कि yes we are winning it तो ये और ये।
कल तब भी enjoy कर रही थी वो। तो this is what I love
हाँ क्रिकेट भैया यही है गेम है यार।
अगर आपको चांस मिले या ना मिले you should you should be a team man अगर आप टीम
एंजॉय कीजिए। यस
बिल्कुल।
मैन नहीं है तो आप क्रिकेट खेलना डिजर्व ही नहीं करते।
टीम प्लेयर बोल दीजिए यहाँ पे।
और और आजकल आजकल ये बहुत पिछड़ता जा रहा है यंग जनरेशन में स्पेशली मैं तो क्योंकि ये टीम
सबको मौका चाहिए होता है भाई।
आज ज़्यादा एग्रेशन में आ जाते हैं आजकल लोग।
एग्रेशन हो जाता है और फिर क्योंकि मैं तो टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराता रहता हूँ तो ये मैं बहुत ज़्यादा फेस करता हूँ कि अगर जो यंग जनरेशन है अगर उनको चांस नहीं मिलता ना तो वो कहते हैं मुझे चांस नहीं दिया मुझे चांस नहीं दिया।
हम्म।
तो ये हो हो तो रहा है पृथ्वी शॉ, ये सब देखिए, करते तो हैं।
तो आप पृथ्वी शॉ को देख लीजिए इंटरनेशनल में भी पृथ्वी शॉ को देख लीजिए। फ़िलहाल स्वीप कर दिया गेंद को
चलिए भाई जीत गई भाई खत्म हो गया
खत्म।
बाउंड्री की तरफ़ नहीं रुकेगा मैच।
भाई।
सात ओवर एक गेंद में 103 है स्कोर।
बहुत बढ़िया भाई।
मुझे तो ये लग रहा है कि मुंबई को पछाड़ते हुए नंबर वन पे चली जाएगी दिल्ली कैपिटल्स।
नहीं इतना नहीं जाएगा मेरे ख्याल से कि फोर पॉइंट कि फोर पॉइंट थ्री से तो ऊपर नहीं जा पाएगा लेकिन हाँ बहुत नज़दीक पहुँच जाएगी अब कि दस विकेट से भी आप जीते हैं।
जरा स्कोर का हुआ ईएसपीएन उस पर जाइएगा।
दिखा दिखा दिखा
मैच ढूंढिए थोड़ा सा।
दिखा ये आई है ये देख ये ये टाइम अभी तो टाइम लगेगा थोड़ा सा।
जरा नीचे नीचे
ये ज़रूर तीन से ऊपर तक पहुंच ज़रूर पहुंच जाएंगे, लेकिन मुंबई तक शायद नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसके लिए तो फिर आपको चार चार ओवर में मैच
रिफ्रेश करते रहिए।
मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगर ये मुंबई को पछाड़ देते हैं, क्योंकि दस ओवर तक अगर खींच जाते तो रन रेट ढाई तक जाता।
जीतना पड़ेगा।
दस विकेटों से जीते हैं और दस ओवर पहले से जीते हैं।
दस wickets doesn't matter in this, दस ओवर्स बाजते हैं तो अगर दस ओवर में जीतते तो ढाई रन रेट होता, क्योंकि तेरह ओवर्स में जीते, तेरह ओवर्स से जीते हैं तो it will be a hike for them.
चलिए तब तक आप स्कोर कार्ड बता दीजिए और मैं यहाँ पे जो है इसका वो कर
बिल्कुल स्कोर कार्ड लगा भी दीजिए इनफैक्ट।
लगा दीजिए दोस्तों के लिए हमारे।
कर देता हूँ मैं। चलिए।
तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए स्कोर कार्ड आने वाला है। ओ सॉरी, वो मैं आ, मैं देख रहा इतने छक्के कैसे पड़ गए।
<laughs>
पाकिस्तान सुपर लीग को फॉलो कर रहा था तो
चलिए स्कोर कार्ड मैंने दो
और ज़्यादा कुछ है नहीं दिल्ली के स्कोर कार्ड
गप्पे छक्के लगा रहे हैं वहां पे।
दोनों ही तो दोनों ही तो है, दोनों ही
दिखाने के लिए। <laughs>
क्या दिखाऊं
है बस।
आप वो भी दिखा देंगे होम पेज तो तो भी आपको मिलेगा।
ऐसे ही वही है, 21 रन लैनिंग ने बनाए हैं और शेफाली वर्मा ने छिहत्तर बनाए हैं अट्ठाईस गेंदों। बट what a performance, दस चौके एंड पांच छक्के।
मजा आ गया यार सही में, क्या जबरदस्त पारी खेली है भाई।
This was the knock of the tournament. कल के बाद अब ये नॉक बच जाएगा।
हाँ बिल्कुल, कल वाली अगर नॉक आप वो स्टार्टर्स थे कि ऐसी बैटिंग हो सकती है, तो इनको कैरी फॉरवर्ड करते हुए ये मेन कोर्स परोसा है आज
अगर कल की नॉक हजम नहीं हुई है तो लिम्का, पेप्सी, कोल्ड ड्रिंक जो कुछ आप पी के हजम कर सकते हैं वो मंगा लीजिए, क्योंकि ये नॉक आपको और एसिडिटी करने वाली है।
सही में।
बेहतरीन परफॉर्मेंस।
और गुजरात के फैंस तो आज बहुत ही ज्यादा अपसेट होंगे जिस तरीके से हारे हैं, क्योंकि सात ओवर में आपने जो है मैच मतलब हार, आप हार गए हैं तो भैया बहुत ही मतलब कहते हैं ना शर्मनाक हार जिसे कहते हैं। हाँ नहीं मैं कर रहा हूँ, हमेशा ही कर रहा हूँ,
डिसअपॉइंटमेंट्स उनको चारों तरफ से मिलेगी भैया। अब
अभी फिर से किया था, अब देखते हैं। चले यहाँ पे अभी पॉइंट्स टेबल जो है अभी आपको दिखाएंगे। यहाँ पे टाइम लगता है भैया, आज तो आज तो टाइम लगेगा ही लगेगा।
पॉइंट्स टेबल भी कैलकुलेट करने में टाइम लगा रहा है, उसको समझ ही नहीं आ रहा कितना हो। दस विकेट से तेरह ओवर में मैच खत्म।
चलिए सात ओवर में जो है मैच खत्म हो चुका है। तेरह ओवर का गेम जो है वो अभी भी बाकी था, लेकिन उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता उनको, क्योंकि भले ही कुछ भी हो वो देखना बाकी है। चलिए मोस्ट प्ले की यहाँ पे बात कर लेते हैं जो आज के हमारे स्पॉन्सर हैं। आ, तो अगर आप आ, कुछ इनाम जीतना चाहते हैं और अपने स्किल्स को यूज़ करना चाहते हैं तो आप मोस्ट प्ले पे जाइए। आप देख सकते हैं कि कमेंट्स में एक आ, जो है कमेंट पिन किया गया है जहाँ पे उसका लिंक दिया गया है। तो भैया ऐसा है कि वहाँ जाइए और आप बहुत सारे जो है इनाम जीत सकते हैं। पाँच सौ रुपये डालिए, पंद्रह सौ का जो है आपको बोनस भी मिलेगा। तो ये बात है अगर हम बात करें मोस्ट प्ले की, जो कि हमारे स्पॉन्सर है, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए हमारे स्पॉन्सर को और बहुत सारे ढेर सारे इनाम जीते। चले यहाँ पे अभी तक भैया रिफ्रेश नहीं हुआ है। अगर हम बात करें पॉइंट्स टेबल की, हम लगातार जो है यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जो है आपको बताया जाए कि अब क्या स्थिति है इस पॉइंट्स टेबल की। अभी भी चार ही है, चार से ऊपर क्या जा पाएगी, क्या मुंबई इंडियंस के पार पहुंच पाएगी, ये अभी देखना बाकी है।
जाएगी भाई, चार से ऊपर जाएगी,
बट
नहीं गई है। आपको अपडेटेड बता देता हूँ, जो दिल्ली कैपिटल्स का अपडेटेड नेट रन रेट है जो दो से नीचे गए थे पिछला मैच हारने के बाद, वो वापस आ गया है।
चलिए हम्म हम्म हम्म।
The updated net run rate is 2.338।
चलिए। तो चलिए, मतलब अगर वो 10 के बाद भी जीतती तब भी वो शायद उसमें नहीं आ पाती। तो बहुत ही जबरदस्त लेकिन मैच देखने को मिला यार, मजा आ गया।
लेकिन छह अंक के साथ मुंबई को कांटे की टक्कर देने वाले हैं।
दे रहे हैं यस।
कल का मुकाबला बहुत इंपॉर्टेंट होगा यूपी और मुंबई का। अगर यूपी जीत जाती है तो निश्चित तौर पर दिल्ली नंबर वन पे चली जाएगी।
चलिए जाएगी।
चलिए, अब मुलाकात होगी आपसे कल सुबह ठीक सवा नौ बजे, जब हम हाजिर होंगे इंडिया बनाम ऑस्ट्रेलिया का चौथा दिन लेके।
यस।
बड़े अरसे के बाद चौथा दिन आ रहा है, मज़ा आएगा। तब तक अपना।